अबर यूटूब चैनल यह मशीन है संशाइन की S918K इसकी सबसे वड़ी खासकेती है कि मशीन का वैक्वूम बहुत स्टॉंग है आप मैं जो है मशीन का वैक्वूम जो है खाली है यहां पर रखा और इस तरह में आप सीच रहाँ यह पुरा पेपर जो है पुरा ताकत लगाने के बाद भी यह कोड़ने को तयाब में यह दूसरी चाहिए है यह आप लगाएंगे तो आप जो है इसके दो आप्शन है आपक और वैक्व में एक साथ दूस कर सकते हैं और आप अपनी फैसलेटी की अतनलब अप्वार्डिंग यह मशीन अप कैसे भी आप इसे हिला लो मशीन हिल जाईगी आप गलास नहीं लेगा यह दूसरी चीज है कि मशीन का भी वैक्वूम खाली ओन है अगर आपको टंट्रेच लो चाहिए आप खाली डिए उसकर लीजेगा आपको घंपरेचर जो है आपको जहां पर भी कट आप कराना है जैसे आपको टेंबर्यचर सटी पर कराना है थर्मो इस्टेट प्रॉपर होता है यही संशाइन की एक खास्यत है बहुत बड़ी जो चीज बनाती है तो में अविलेबल है बहुत इकनामिकल कॉस्ट पे है को लंबा जोड़ा फर्क भी नहीं है ब्रेंड है एक अच्छा खासा है कि स्ट्रॉंग ब्रेंड है अपने आप में को किने सिक्सटी पे टेंपरिचर करवाय इसका कि अगर्डर क्रेंगे सकू तो मби Salem Still इमेल्टर ओन करेंगेखंशच जाके बिलिंक करना शुरू है पर शुक्री है तम्परेचर उसके बाद चैसे से माइनस में आना शुरू हो गया क्यों मैंने टेंपरेचर डाउन कर दिया आप टेंपरेचर डाउन करने का फाइदा यही है कि अपने आप जो है त्रमस्टेट काम कर रहा है उपर से नीचे आ रहा है टेंपरेचर अगर मैं टेंपरेचर 90 पर सेट करता तो टेंपरेचर नी तेंटी डिए सेलसेश पर जाके कट आफ कर जाता है थैंक यू वरी मच अल आफ माइश सपोर्टर उन सभी दोस्तों से गुदारीशे जो नों मेरा चैनल भी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर ले और मशीन का जो ड्यूल परपस मशीन है लमल्टी पर आप को सब्सक्राइब करना यडिए करए